Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study portal पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSSSB की टीजीटी की पोस्ट के बारे में। 2022 का एग्जाम कैलेंडर DSSSB का ऑलरेडी आ चुका है, सभी एग्जाम्स के रूल हैं कि कब कब नोटिफिकेशन आएगा, उसी के अकॉर्डिंग आप भी अपनी तैयारी जो है वो जारी रखें। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एग्जाम पैटर्न के बारे में कि क्या एग्जाम पैटर्न है, कितने क्वेश्चंस आते हैं, कौन-कौन से टॉपिक से आएंगे और क्या कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे, कितने घंटे का पेपर होता है, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो शुरू करते हैं वीडियो। इससे पहले मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं घर बैठे तो आप हमसे स्टडी मटेरियल ऑर्डर कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल कोरियर के द्वारा आपके घर तक पहुंचाया जाता है और इसमें आपको सारा का सारा जो है सिलेबस इंक्लूड होता है, क्योंकि अभी लॉकडाउन का टाइम है, हम बाहर जा नहीं सकते ज़्यादा कि कौन सी बुक लेनी है, क्या करना है, ज़्यादा देखभाल करके। तो आप घर बैठकर तैयारी कर रहे हैं तो उन सब लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट है। या आप के लिए पूरा का पूरा एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग आपका पूरा सिलेबस कवर करके इस तरीके की बुकलेट्स जो आप यहाँ पर देख रहे हैं वो आपको प्रोवाइड की जाती हैं। और आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो दोस्तों, टीचिंग एग्जाम में चाहे आप दे रहे हो DSSSB, KVS, NVS या फिर EMRS, UGC NET या कोई भी एग्जाम हो आपका, टेट हो कोई स्टेट का, तो वो आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलती है, वो आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इन एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको नोट्स अगर ऑर्डर करने हैं तो आपको क्या करना होगा, eight double four seven four one zero one zero eight इस नंबर पर आपको हमें कांटेक्ट करना है। इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और आपको पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। हम अगर मैं पहले बात कर रही हूँ कि टीजीटी, टीजीटी होता क्या है? टीजीटी होता है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। तो आपका जो ये ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होता है ये होता है टीजीटी के लिए और इसको डीएसएसबी कंडक्ट करता है। दो ढाई घंटे का, दो घंटे का आपका पेपर होता है, टू आवर्स ड्यूरेशन। तो टू आवर्स यानी कि दो घंटे का आपका टोटल पेपर होता है और इसमें आपके सब्जेक्ट कंसर्न डिपेंड करता है आपकी टीचिंग मेथडोलॉजी और आपके बीएड से। तो आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जब तैयारी कर रहे हैं तो पैडागोजी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास बाकी सारी बुक्स हैं, आपने अच्छे से तैयारी की है और पैडागोजी पे आपको स्पेसिफिकली ध्यान देना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ है, वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। पैडागोजी के लिए जो आपके नोट्स बहुत काम आने वाले हैं उसको आप जरूर डाउनलोड कर सकते हैं नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से।
और यहाँ पर आपको देखना है कि आप एलिजिबल होने चाहिए, उसके बाद आप टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे से तैयारी करके एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है, एज क्या है, सिलेबस क्या है, ये सारी चीजें अलग-अलग वीडियो में बताई गई हैं, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। तो हम सबसे पहले बात करें एग्जाम की, तो एग्जाम में आपका पूरा टोटल दो घंटे का होता है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो दो सौ आपके क्वेश्चंस होते हैं और दो सौ ही नंबर के होंगे, दो सौ क्वेश्चंस होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन एक नंबर का आपका होता है। और फॉर्मेट की बात करें हैं तो हम इसमें एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके यहाँ पर होते हैं। एक एक सेक्शन आप देख लेते हैं। सबसे पहला जो सेक्शन है हमारा दोस्तों वो है जनरल अवेयरनेस का। जनरल अवेयरनेस से आपके बीस क्वेश्चन आते हैं जो कि बीस नंबर के होते हैं। अब जनरल अवेयरनेस में क्या आएगा, आपकी करंट अफेयर, नेशनल, इंटरनेशनल, आपके सभी सब्जेक्ट्स, जीके, सबसे बड़ा बड़ी नदी, सबसे छोटी नदी, इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं आपके स्टैटिक जीके प्लस आपकी बाकी भी जीके आएगी। History, economy, polity, constitution, budget अब आने वाला है, ये बजट आप जरूर देखें, ठीक है। Geography, science, inventions, discoveries, important events कौन से हो रहे हैं, art and culture, awards and honours, countries capital. तो ये आपका टोटल क्या मिला के बनता है, सब आपका जीए बनता है। जनरल अवेयरनेस तो बीस क्वेश्चंस बीस नंबर के आपके यहाँ से होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो हमारा है रीजनिंग बेसिकली, तो general intelligence and reasoning ability, इससे भी आपके बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस नंबर के रहेंगे। अब रीजनिंग में कौन-कौन से टॉपिक होते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो कि हर किसी एग्जाम में रीजनिंग जहां पर आती है वो देखने को मिलते हैं और वहां से हमेशा क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे आपको नंबर सीरीज आनी चाहिए, अर्थमेटिक नंबर सीरीज हो गई, ठीक है, spatial orientation, visualisation, figures classification होता है, एनालॉगीज है, विजुअल मेमोरी है, कोडिंग डिकोडिंग है, वर्बल रीजनिंग है, लॉजिकल प्रॉब्लम है, लॉजिकल डिडक्शंस है, स्टेटमेंट कंक्लूजन है, स्टेटमेंट आर्ग्यूमेंट है, ठीक है, ब्लड रिलेशंस। तो ये सारे आपके क्या बनाते हैं, रीजनिंग एबिलिटी, डायरेक्शंस हो गए, ये इस तरीके के टॉपिक्स। तो आप ये रीजनिंग के बीस क्वेश्चंस होंगे और बीस नंबर के होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिक एबिलिटी, यहाँ से आपका बेसिकली क्या मैथ वाला पोर्शन, यहाँ से भी आपके बीस क्वेश्चंस बनते हैं और बीस ही नंबर के आते हैं। कौन कौन से टॉपिक्स, जैसे कि सिंप्लीफिकेशन हो गया, डीआई है, डेसिमल है, HCF, LCM, fractions, ratio proportion, proportions, average, ठीक है, एसआई, सीआई यानी कि सिंपल इंटरेस्ट और compound interest, profit loss, percentage, discount, time and work, time and distance, इस तरीके के, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए, ये टॉपिक्स आपके कुछ मैथ के जो आपको कवर करने हैं। नेक्स्ट है आपका जो पोर्शन वो है हिंदी लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन, यहाँ से भी आपके बीस क्वेश्चंस होंगे बीस नंबर के। अब इसमें क्या आता है, हिंदी लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन है, तो यहाँ पर आपके क्या होंगे, हिंदी से रिलेटेड, जैसे कि विपरीतार्थक शब्द आते हैं, ठीक है, पर्यायवाची शब्द आते हैं, विलोम, लिंग, ये सब चीजें आपको देखनी है, ठीक है। फिल इन दी ब्लैंक्स होंगे, पैराग्राफ आएगा, उसके बेसिस पे आपको आंसर देना है, स्ट्रक्चर आपको सेंटेंस आपको बताना है, ये सेंटेंस में कहाँ मिस्टेक्स है, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके यहाँ से आते हैं। नेक्स्ट आपका इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, यहाँ से भी आपके 20 नंबर के 20 क्वेश्चंस होते हैं। इसमें जैसे कि आपका वॉइस हो गया, नरेशंस हो गई, टेंस है, ठीक है, एडवर्ब है, एरर करेक्शन है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट है, इसमें भी आपका अनसीन पैसेज आएगा, तो वोकैबुलरी आपकी होनी चाहिए क्योंकि एंटोनिम्स, सिनोनिम्स ये पता होना चाहिए, तो ग्रामर, ईडियम फ्रेजेस ये यहाँ से आपके जनरल इंग्लिश के क्वेश्चंस आते हैं। ये अब बाकी बात करते हैं, ये तो हो गया आपका टोटल का टोटल 100 नंबर का पेपर, जिसको हम बोल देते हैं जनरल पेपर भी या टीयर वन भी बेसिकली। और ये आपका होता है फिर सब्जेक्ट कंसर्न का। सब्जेक्ट कंसर्न में आपकी टीचिंग मेथडोलॉजी और आपकी बीएड से रिलेटेड। ये जो टीजीटी का सब्जेक्ट कंसर्न हम जो बात कर रहे हैं, अब यहाँ पे कौन से क्वेश्चन आएंगे ये डिपेंड करता है कि आपने कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई किया। जैसे आपने टीजीटी हिंदी है तो हिंदी से क्वेश्चंस मिलेंगे, टीजीटी इंग्लिश है तो इंग्लिश से क्वेश्चन मिलेंगे, एसएसटी है तो एसएसटी से क्वेश्चन मिलेंगे। अब एसएसटी का मतलब ये नहीं कि सिर्फ हिस्ट्री से क्वेश्चन मिलेंगे, हिस्ट्री, पॉलिटी, आपकी इकोनॉमी, ज्योग्राफी, यहाँ से चारों सेक्शन से आपके क्वेश्चंस मिलते हैं। तो इस तरीके का होता है ये कंप्लीट मैंने जो आप लोगों को बता दिया है। 200 नंबर का पेपर होता है कंप्लीट, या इसके लिए आप तैयारी कर सकते हैं। आपको देखना है कि हर रोज किस तरीके से आ, कब एग्जाम है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना टाइम टेबल बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं आप लोग के लिए स्ट्रेटेजी लेकर आऊँ, टाइम टेबल लेकर आऊँ, तो वो आप मुझे बता सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हम कमेंट सेक्शन में, वो भी मैं पूरी ट्राई करूंगी। रीजनिंग की कंप्लीट की कंप्लीट रीजनिंग जो है वो कवर करवाई है रितु मैम ने, वहां से आप देख सकते हैं टॉपिक, वहां से आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। और प्रैक्टिस के लिए हम जल्दी ही टेस्ट सीरीज आपको लोगों के लिए लेकर आएंगे हर एक सब्जेक्ट की, जनरल पेपर भी प्लस सब्जेक्ट कंसर्न भी, ठीक है। इसी तरीके से हिंदी वाला सेक्शन भी रितु मैम ने कवर करा है, इंग्लिश वाले वीडियोस भी चैनल पर है, जे के और अर्थमेटिक एंड अवेलेबिलिटी ये सारे मिल जाएंगे। और सब्जेक्ट कंसर्न में भी बहुत सारी वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएंगे, तो वो आपको देखना है, ठीक है। आपने सब्जेक्ट कंसर्न भी आपका हंड्रेड का है तो सब्जेक्ट पर भी आपको पूरी की पूरी जो है ध्यान रखना है। एक ही बुक को बार बार पढ़ो, इसके बजाय कि आप बहुत सारी बुक पढ़ते हो, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना कि जरूर नहीं कि हर एक बुक से उठा के देखना, यहाँ पे ये टॉपिक ज्यादा है तो यहाँ पे ये कम है, तो जहाँ पे भी जिस भी बुक में है तो ये देखिए कि हाँ टॉपिक का निचोड़ है कि नहीं है वहां पर। ये जरूरी नहीं है कि एक बुक में वो टॉपिक ज्यादा और एक में कम है तो इसका मतलब वो बुक गलत है और वो बुक सही है। तो एक बुक को ही आप बार बार पढ़ें, उस पर आप बार बार देखें, कम से कम पाँच छह बार उसको अच्छे से पढ़ें ताकि आपको सारे टॉपिक्स वहां से क्लियर हो जाएं। और ज़्यादा बुकों पे ध्यान ना दें, ज़्यादा हर हर जगह पे, मतलब हर एक बुक की तरफ, या कई बार हम व्हाट्सएप टेलीग्राम पे होते हैं, कोई भी पीडीएफ आ जाती है हम खोल के लग जाते हैं। तो अपना ध्यान रखें, देखें कि आपको कौन सी बुक से कवर करना है वो आपको कर लेना है। और अगर आप हमसे स्टडी मटेरियल चाहते हैं वो मैंने आपको बता ही दिया है, eight double four seven four one zero one zero eight, इस हेल्पलाइन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये नंबर मिल जाएगा, इस पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल घर तक पहुंच जाता है।
तो रिवाइज करें बार बार, ठीक है, और कोशिश करें, क्योंकि टीजीटी का एग्जाम की पैटर्न की बात करें तो टीजीटी के एग्जाम के लिए अभी टाइम है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, टेस्ट सीरीज भी आपको करनी है, तो अभी आप वीकली कर सकते हैं। उसके बाद आप अपनी जो मॉक टेस्ट है, टेस्ट सीरीज है, उसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम करें, ठीक है। और टेस्ट सीरीज आप लोग के लिए जल्दी ही आएगी भी, तो वो आप लोग को इन्फॉर्मेशन पूरी की पूरी मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरीके की और वीडियोस के लिए। तो वो मैंने आपको बताई दिया है, अगर आप ये नोट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको व्हाट्सएप करना है। टीजीटी का सिलेबस हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस किया है। इसके अलावा हम पीजीटी, पीआरटी सभी के सभी इन्फॉर्मेशन आपको चैनल पर मिल जाएगी, चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। और अगर आप कोई भी अपडेट चाहते हैं किसी भी एग्जाम की, कोई भी क्वेरी है आपकी स्पेशली टीचिंग एग्जाम की, तो इसी नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। अपना नाम, शहर का नाम, एग्जाम का नाम लिख के आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए, ताकि आपको ब्रॉडकास्ट में ऐड कर लिया जाए और आपके पास इन्फॉर्मेशन आती रहे। इसके अलावा आपको क्या करना है, आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आपके लिए पूरी अपडेट्स हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिएगा चैनल पर। Thank you so much, bye bye, take care, all the best for your exams.